खूबसूरत दिखना किसे पसंद नहीं। हर कोई अपनी खूबसूरती के लिए मेकअप हो या फिर अलग अलग तरह की ड्रेसिंग स्टाइल को अपनाते हैं, तो कोई अपने हेयर स्टाइल से खुद को संवारता है। पूरे साजे श्रृंगार में हेयर स्टाइल का अपना अलग महत्व होता है। इसी श्रृंखला में professional makeup artist Sheetal Karwade द्वारा professional hair stylist Imran Khan का एक दिवसीय सेमिनार, दो दिवसीय वर्कशॉप का आयोजन किया गया है। इस सेमिनार व वर्कशॉप में करीबन 80 से 87 छात्रों ने हिस्सा लिया। हमारे संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने खास बातचीत की है, आइए डालते हैं एक नजर।
SPK makeover and beauty academy की ओर से जो है यहाँ पे हेयर स्टाइल का 2 दिवसीय सेमिनार का आयोजन किया गया है। हमारे साथ यहाँ पे वही क्षेत्र से जुड़ी हुई जो है ब्यूटिशियंस है, उनसे हम जानेंगे। क्या बताओगे मैम, आज मतलब इस तरह का आयोजन जो nagpur में किया गया है, कोविड का दौर है, इस दौरान मतलब सीखने को कम मिलता है, पहली बार जो है ऐसा हो रहा है, क्या बताओगे?
मैं मेघा कपूर रमेश सर, मैं nagpur से हूँ, एक makeup artist and celebrity makeup artist हूँ। जैसे कि ये जो शीतल मैम ने शो ऑर्गेनाइज़ किया है, कोविड सबसे बड़ी बात तो कोविड में भी इन्होंने सारी सेफ्टी रखी है, डिस्टेंस का भी ध्यान रखा हुआ है। और कोविड में अगर शो करना सबसे रिस्की होता है, तो उन्होंने सारी चीज़ों को संभाल के इस चीज़ को शो किया। और ये ब्यूटिशियंस के लिए बहुत सौभाग्य की बात है, क्योंकि मेकअप पे हर कोई ध्यान देता है, हेयर पे कोई ध्यान नहीं देता है। आज भी मैं देख रही हूँ, मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट को भी मेरे बोला कि जितना आप मेकअप में दौड़ रहे हो ना, उतना हेयर के लिए दौड़ना भी बहुत ज़रूरी है। तो ये शो ऑर्गेनाइज़ करके इन्होंने एक मिसाल कायम की है, जो मुझे लगता है आगे ये एक चिंगारी उठी है, समझ जाइए आप। <laughs>
मेरा नाम श्रीजैन है, मैं nagpur से हूँ। प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, मेरा स्टूडियो है रामकुलर चौक में। और सच में मेघा मैम ने जैसे बोला कि एक मेकअप तो हर कोई करता है, लेकिन हेयर के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन आज इन्होंने इमरान सर जो दिल्ली से इतने अच्छे हेयर स्टाइल आर्टिस्ट है, उन्होंने nagpur में लाके बहुत अच्छा उन्होंने काम किया है। Thank you Sheetal ma'am. And sir ने सच में इतना अच्छा बताया है हेयर के बारे में। जैसे स्प्रे, बहुत से हेयर आर्टिस्ट स्प्रे यूज़ करते हैं, लेकिन सर ने एक ही स्प्रे में इतना सुंदर हेयर स्टाइल बताया है कि सच में, हाँ, कि मुझे लगता है कि नहीं, सच में ऐसे आर्टिस्ट को हाँ
काफ़ी हेयर आर्टिस्ट लोग हैं ना, हम लोगों को कंफ्यूज कर देते हैं। वो कंफ्यूजन हमारा एक पर्सन भी यहाँ नहीं रहा कि वो जो बताते इतना ताम झाम, ये करो वो करो, shine spray blah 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 blah, ये सर ने वही इंटरनेशनल हेयर स्टाइल इतना ईजीली एक ही स्प्रे में कंप्लीट किया।
कंफ्यूज कर देते हैं,
तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, जो आए हैं उनका गुड लक।
क्योंकि एक ही स्प्रे में मेकअप करना बहुत बड़ी बात है, और इतनी फिनिशिंग और टचअप के साथ में मेकअप, तो सच में मैं तो फ़ैन हो गई सर की। और thank you Sheetal ma'am, इतने अच्छे सर को आपने nagpur में लाके एक मिसाल कायम की है कि नहीं, 10 स्प्रे यूज़ करने से अच्छा एक स्प्रे में खेलो।
ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। आज मेरे बच्चे भी आए हैं, मेरे बहुत से काफ़ी स्टूडेंट आए हैं, तो मेरे काफ़ी स्टूडेंट ने बोला कि नहीं मैम सच में हाँ,
जो स्टूडेंट की कैपेसिटी नहीं होती है बहुत ज़्यादा खर्चा करने की, वो कंफ्यूज हो जाते हैं बेचारे कि हम शाइन स्प्रे लें या ब्ला लें या ब्ला लें। तो इन्होंने एक ही स्प्रे में, ये हमारे मीडियम गरीब वर्ग के बोलो, मीडियम हाई, सभी के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है कि एक स्प्रे में इन्होंने पूरा हेयर स्टाइल कंप्लीट किया। वो चीज़ मुझे, हाँ, फिनिशिंग जो है उन्होंने बहुत ब्यूटीफुल दिया।
और वो भी फिनिशिंग के साथ में।
सो ये दिल्ली से आए तो ये हमारा सौभाग्य है जो हमको इनको लाइव देखने का मौका मिला।
हर कोई नहीं जा सकता है दिल्ली, तो मैं तो ये बोलती हूँ कि हर एक कोई दिल्ली नहीं जा सकता, लेकिन ऑर्गेनाइज़र उनको लाते हैं तो बहुत सौभाग्य की बात है।
बिल्कुल, जिस तरह
मैं भी एक ऑर्गेनाइज़र हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ कि दूसरे ऑर्गेनाइज़र ने लाना बहुत बड़ी बात होती है। और वो भी हेयर स्टाइल nagpur में फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि शीतल मैम ने एक हेयर स्टाइलिस्ट को लाया और वो भी एक स्प्रे में मेकअप करके दिखाया। So thank you Sheetal ma'am.
बिल्कुल, जिस तरह से अभी हमने सुना कि जो मैम ने कहा है कि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है। हमने अभी तक मेकअप के जो कोर्सेस है उसके सेमिनार्स है बहुत देखे हैं, लेकिन हेयर का जो है पहली बार हो रहा है। क्या बताओगे किस तरह की अरेंजमेंट मतलब करने में कैसे इन जो सर है उन्हें लाया गया है इमरान खान?
सबसे पहले तो कैसे सब ऐसा हुआ होता है कि मेकअप आर्टिस्ट तो सब लाते हैं। बच्चों का डिमांड था कि मैम बहुत मेकअप देखे हो गया, मेकअप के बहुत सेमिनार होते हैं, लेकिन क्या मेकअप करके हम क्या क्लाइंट को छोड़ नहीं देते ना, तो फिर हमको भी ऐसा लगता है कि इंटरनेशनल मेकअप सॉरी जो हेयर स्टाइल है हमको सीखना है। तो बच्चों के डिमांड पर ही मैंने ये की हूँ। और मेन है कि देखो सबका ये कहना था कि हमारा बजट नहीं, सबसे पहली बात तो है कि बजट की, तो सबका बजट बहुत ये 10,000 15,000 ये नहीं होता। और जहाँ जैसे बोलते हैं कि दिल्ली जाना है सीखने के लिए, तो जाने आने के लिए खर्चा उतना हो जाता है। जो मैंने 5,000 यहाँ पर 3 दिन का शो की हूँ, ओनली 5,000 इसका फ़ीस रखी हूँ 3 दिन के लिए। तो बच्चों का ये डिमांड था कि हमको भी सीखना है लेकिन कम में सीखना है, तो आप हमारे लिए कुछ सोचोगे क्या? मैं बोली मैं हूँ, आप लोगों के लिए जो भी करना है मैं मेरे जेब से लगाऊंगी, लेकिन आप लोगों के लिए मैं ये शो करके दिखाऊंगी। और उन्हीं बच्चों के लिए मैंने ये शो की हूँ जिनका बजट नहीं है, जो उनको लगता है कि नहीं हमको देखना है और हमको सीखना भी है बस। और इमरान सर का thank you, क्योंकि उनका वर्क इतना बहुत मैंने पहले इंस्टा में बहुत लोगों को सर्च की हूँ, देखी हूँ कि सर का वर्क कैसा है, क्या है, कैसे, ये सब सारी चीज़ें देखी हूँ। उसके बाद में मैं इमरान सर को मैंने बुलाई हूँ, उनका वर्क बहुत ही अच्छा है और उन्होंने भी मुझे बहुत सपोर्ट किए। और ये मेरे 2 बच्चे हैं जो मुझे बहुत अच्छे से सपोर्ट किए हैं, यानी यहाँ पर सारे लोगों ने मुझे बहुत अच्छे से सपोर्ट किए। मैम ने, मेघा मैम ने, श्रीजैन मैम ने, सारे लोगों ने मुझे बहुत, सरिता मैम भी आई थी, सारिका मैम भी आए थे। तो thank you so much मैं सबका कहना चाहती हूँ, क्योंकि देखो एक ऑर्गेनाइज़र तो काम करती है कि चलो सबको बुलाओ, लेकिन उसको जब तक मेकअप आर्टिस्ट नहीं आते तो ऑर्गेनाइज़र तो कुछ कर कि जब तक आर्टिस्ट नहीं बैठेंगे तो मैं तो क्या आर्टिस्ट को बुला के कुछ कर नहीं सकती हूँ। लेकिन आर्टिस्ट लोगों का ही सपोर्ट मुझे था कि मैंने उनके ही इसके डिमांड पर मैंने जो बुलाई हूँ, जो आर्टिस्ट है, बच्चों की डिमांड पर ही मैंने आर्टिस्ट को बुलाई हूँ।
जिस तरह से हमने देखा कि यहाँ पे जो है सेमिनार चल रहा है, हेयर आर्टिस्ट जो है यहाँ पे आए हैं इमरान खान। हम जानते हैं उन्हीं से कि सुंदर दिखना हमें पता है कि इसे पसंद नहीं होता, लेकिन हर कोई सुंदर कैसे दिखे इसके लिए भी अलग-अलग मेकअप होता है, अलग-अलग हेयर स्टाइल होती है और उसी के तहत जो है हम उनसे बात करेंगे। सर जी बहुत बहुत पहले तो आपका स्वागत है। क्या बताओगे जिस तरह से आज आप हेयर स्टाइल इतनी करके बता रहे हो, ये कौन सी हेयर स्टाइल फ़िलहाल आप कर रहे हो और क्या बताओ?
ये मैं ब्राइडल का बन कर रहा हूँ। ब्राइडल का बन कर रहा हूँ, कुछ नया सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा करें और ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ें।
बिल्कुल, जैसे कि अभी हमने यहाँ पे जो गेस्ट है उनसे बात की है, उन्होंने बताया कि आपने जिस तरह से एक ही स्प्रे में जो है यहाँ पे हेयर स्टाइल की है, उसके बारे में और क्या बताना चाहोगे यहाँ जो हमारे साथ सभी लोग जमे हैं उनके लिए?
इस बारे में बस यही कहना है कि सबका अपना अपना टैलेंट है। ये एक स्प्रे में हो रहा है, दो में भी हो सकता है, कुछ 4, 5, 6, 8, 10 के लिए भी बोलते हैं, लेकिन मैं एक में भी कर देता हूँ।
क्या खास रहेगा इस सेमिनार में जो यहाँ सीखने आए हैं?
सबके लिए ख़ास है, कुछ नया मिलेगा, कुछ एडवांस मिलेगा सीखने के लिए, और मैं चाहता हूँ सब सीखें और आगे बढ़ें।
बिल्कुल, क्या यहाँ के nagpur की जो हेयर स्टाइलिस्ट है या जो मेकअप आर्टिस्ट है उन्हें क्या एक मैसेज देना चाहोगे?
बस मैं यही कहना चाहूँगा, सब करें, सब बढ़ें और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें, मेहनत करें।
बिल्कुल, जिस तरह अभी हमने देखा कि हेयर स्टाइल तो यहाँ से बहुत अच्छी हेयर स्टाइल बन रही है, ब्राइडल जो है लुक यहाँ पे किया जा रहा है और जिस तरह से सर ने बड़ा है कहा है कि सब करे सब बढ़े, ऐसा यहाँ पे जो है कहा गया है, उसी के तहत ये 3 दिन का सेमिनार है और सब इसका लाभ ले,
बहुत अच्छा सपोर्ट है जिन्होंने सपोर्ट।
सब इसका लाभ ले, ऐसे ही जो है आयोजकों द्वारा जो है अपील की जा रही है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news Nagpur.